सबस्कार दोस्तों Hello friends आज मैं आपको इस वीडियो में सिखाने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपनी WordPress website का username change कर सकते हैं एक्चली होता है कि हम registration करते समय कई वार हमारा username admin रह जाता है तो यह admin बहुत ही common username है जिसे कोई भी बंदा जो है username change नहीं होता है तो उसके लिए मैं आपको एक तरीका बताऊंगा और साथ ही हम इस वीडियो में discuss करेंगे कैसे आप अपनी जो WordPress का dashboard का user URL है URL कैसे change कर सकते हैं क्योंकि जो URL होता हमारा by default यह होता है कि जैसे आपकी website है तो जो भी website website.com slash WP admin यह होता है हमारा default तो इसको हम कैसे change कर सकते हैं तो देखते हैं देखते हैं इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो login कर लेते हैं अपने dashboard में यह देखे login हो गया इसके वाद सबसे पहले हम इस URL को change करते हैं ठीक है यह जो URL है जो WP admin से खुल रहा है यह बहुत ही बेसिक सा है और डिफॉल्ट है तो सभी बंदों को पता होता है कि वर्डप्रेस पे वैफ साइट है तो वह इस इस पेज को easily access कर लेते हैं और रॉंग username डाल के try कर कुछ भी password try कर सकते हैं ठीक है तो इसको कैसे change करते हैं सबसे पहले इसके लिए मैं आपको बताता हूं इसके लिए क्या करना है इसके लिए आपको एक plugin डालना पड़ेगा बताता हूं कौन सा plugin है add new पर जाएए ठीक है सर्च करना है मैं बताता हूं क्या सर्च करना आपको यह सर्च करना लॉक डाउन डबलूपी एड्मिन और यह देख लिए यह वाली जो plugin है यह देखिए माने इंस्टॉल कर रखा है सेंफी सर्च वारा यह प्लगिन है 60,000 पलस इंस्टॉलेशन इसकी अभी लेवल है ठीक है तो इस प्लगिन को आपको इंस्टॉल करना है अब देख लेजिए यहां पर साफ साफ विजन देख भी रखा है इट कन हाइड वर्डप्रेस डबलूपी एड्मिन और डबलूपी लोग जो भी है आपका वह इसे हाइड कर सकता है तो चलिए इस प्लगिन को एक्टिवेट कर लेते हैं और देखते हैं यह कैसे काम करता है यह देखिए एक्टिवेट हो गया एक्टिवेट होने के बाद आपको इधर यह बन जाएगा कॉलम इसके उपर क्लिक करना है आपको लॉकडाउन डबलूपी पे यह पेज खुल के आएगा तो यहां पर अगर क्लिक नहीं है तो यह www.taxultans.com slash wp-admin से खुल रहा था अब slash tag डालना पड़ेगा तभी लोगिन का पेज आएगा नहीं तो नहीं आएगा यह पेज यह देख लिजिए your current login URL ठीक है तो इसके बाद save option कर देना है ठीक है करके disable http authentication अब देखिए होगा क्या मैं दिखाता हूं आपको जैसे कि मैं अब मैं इसको खोलता हूं देखिए अभी तो चलिए login है इसलिए यह open हो गया इसको पहले logout कर देते हैं तो चलिए अब देखते हैं यह देखिए टेक्स लुतांस अगर मैं यहां पर WP admin खोलता हूं तो यह देखिए page not farmed बट जो हमने यह टेक्स डाला था अब इस URL से खोल के देखते हैं यहां पर हम टेक्स लगाते हैं तो यह देखिए login पर जागया हमारा तो इसी की बात कर रहा था मैं इसको आप कैसे ब्लॉक कर सकते मतलब आप अपना custom URL कैसे अड़ कर सकते इससे होग क्या कि किसी भी third person को पता ही नहीं होगा कि आपका actually login URL है क्या तो यह security purpose के लिए बहुत important है यह अगर आप लोग ने नहीं कर रखा है तो आप अपनी website पे जरूर कर लीजिए ठीक है तो आप चलिए देखते हैं इस admin को भी कैसे अटाई admin भी बहुत common है तो इसको भी कैसे ठीक है पहले तो हम लोगिन कर लेते हैं कि यह आगया हमारे dashboard में उसके बाद हम यूजर्स पर चलते हैं इसको एक लिए करते हैं तो यहां पर देखिए username गैंनोटमे चेंज इसको कैसे चेंज कर सकते मैं आपको बताता हूं यहां पर आनाया आपको पहले और यहां पर एड़न्यू करना एक कि आपको जो भी user name डालना है पंप अब website का नाम ना भी लिखे तो कोई जो भी आपका मन करता वो डाल सकते हैं कोई वो नहीं है नहीं बगएर डालना डाले नहीं तो मच डाले कोई दिख करने हैं पासवर्ड जन्रेट कर लेते हैं ठीक है और उसके बाद इसको आजाइड्मिनिस्ट्रेटर बना देते हैं ठीक है तो नियू यूजर एड्ड हो गया अब हम इस एड्मिन को लोग आउट करते हैं ठीक है जी उसके बाद जो हमने यूजर नेम नहीं बनाया है और जो भी पासवर्ड है हमारा इसको लोगिन करते हैं ठीक है जी यह देखे लोगिन हो गया फिर से एड्मिन को हम डिलेट कर देते हैं इसको डिलीट करने के लिए देखिए क्या करना पड़ेगा आपको अब्लेट ओल content ठीक है जी अगर आपको सारे content डिलीट नहीं करना है क्योंकि हमारी website पर जो भी post है वह सारे डिलीट नहीं करना तो आपको क्या करना है attribute all content to new अब जैसे जो मैंने new बनाया text उलताल तो उसको attribute कर देते हैं यह जरूर द्यान रखिए अगर आप यहां पर click करेंगे सब कुछ delete हो जाएगा आपको तो आपको यह attribute to all इस पर करना है ठीक है और confirm deletion तो देखिए successfully आपने वह remove कर दिया आप new user add हो गया आपका administrator जो है ठीक है तो इस तरीके से आप अपना यह चेंज कर सकते हैं password तो चेंज करना हो तो यहां से आप edit कर सकते हैं Edit पी जा करके और यहां पर जो है चरब कर देखिए अच्बारद आप जो भी आप चलते यह आप जाते हैं यहां से पासवरद आप चेंज कर सकते हैं ठीक है और और लोग और करके जो भी है यहां से अपडेट प्रूफाइल करतेंगे तो पास्वर्ड वे आपका चेंज हो जाएगा ठीक है तो इस वीडियो में इतना इस वीडियो में आपने यह सीख लिया कि कैसे आप अपनी website के लिए custom login URL अड़ कर सकते हैं और किस तरीके से आप अपन होगी और टेक्निकल वीडियो आने वाले टाइम में बनाता रहूंगा कि थैंक्स फॉर वाचिंग वन सब्सक्राइब मैं चैनल और अल्सों लाइक शेयर और कमेंट के बाए